Hello hi friend, this is Krrish Inkhiya. दोस्तों आज की वीडियो में आप सीखोगे कि आप अपने play Store ki id kaise bana सकते हो। तो दोस्तों अगर आपने कोई नया मोबाइल फ़ोन लिया है और आप उसके अंदर play Store ki id बनाना चाहते हो तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखना, आप आसानी से सीख जाओगे कि आप play Store ki id kaise bana सकते हो। आपको play Store ओपन करना है और साइन इन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों चाहे आपके पास अगर आपने पुराना किसी से मोबाइल लिया है और अगर नया लिया है तो भी आप अपनी आईडी बना सकते हो। आपको दोस्तों यहाँ पर आके क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, नया अकाउंट बनाने के लिए क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको आएगा फॉर my self. ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर फॉर फॉर my self पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने Play Store ki id बनाने के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पूरा नाम डालना होगा, जो भी आपका नाम है आप अपना पहले तो फर्स्ट नाम डालें और फिर उसके बाद अपना लास्ट नेम डाल लीजिए। ठीक है दोस्तों, आप जैसे ही अपना लास्ट नेम डालोगे तो उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने आपकी डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए बोलेगा, जो आपकी रियल डेट ऑफ बर्थ है आप वही यहाँ पर डालें। ठीक है दोस्तों, अपने रियल डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे एक जेंडर यानी कि जेंडर का ऑप्शन दिया गया है, उसके अंदर आप अपना अगर लड़की हो तो फीमेल करें और लड़का हो तो मेल करें। ठीक है दोस्तों, यहाँ मेल पे क्लिक करोगे फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने आपकी आईडी जो गूगल ने रिकमेंड करी है आप उसमें से कोई आईडी रखना चाहते हो तो उस पर क्लिक करके रख सकते हो, अगर नहीं रखना चाहते तो आप अपनी आईडी चेंज कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आप यहाँ पर अपनी आईडी चेंज करोगे तो यहाँ पर मैं अपनी आईडी चेंज करके अपना नाम अच्छे से डाल लेता हूँ कि ये मेरी आईडी मेरे को गूगल देता है या नहीं देता है। अगर दोस्तों आप यहाँ पर यूनिक आईडी डालोगे, जैसे अपना नाम उसके बाद कोई अपना मोबाइल नंबर डालोगे तो वो आईडी आपको अलॉट होगी, तो यहाँ पर कोई एरर मैसेज नहीं आएगा। नहीं तो फिर आपको यहाँ पर रेड अक्षर में दिस यूज़र नेम is, यानी कि किसी ने ये यूज़र नेम ले रखा है। तो दोस्तों आप इस यूज़र नेम को नहीं ले सकते। अब इसको यूनिक बनाने के लिए जो किसी ने नहीं लिया है तो हम इसके आगे कुछ एक दो तीन या जो भी है कोई नंबर डाल के देख लेते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर नंबर डालता हूँ। मैं एक दो बार ट्राई करने के लिए आपको बता रहा हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्ट एक सेकंड में भी इसको बना सकता हूँ। ठीक है दोस्तों, आप जैसे यूनिक नए नंबर लगेगा तो आपकी यूनिक आईडी बनेगी, तो आपको यहाँ पर पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड जो आप अपने जीमेल आईडी के लिए बनाना चाहते हो वो आपको यहाँ पर पासवर्ड लगा लेना है।
तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना पासवर्ड लगा लिया है। अब पासवर्ड लगाने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको यस I am इन पे क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, रिसीविंग योर अकाउंट, आपका अकाउंट यहाँ पर बन के तैयार हो गया। अब आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे अब आपको यहाँ पर गूगल की टर्म एंड कंडीशन को I agree करना होगा। आप I agree पे क्लिक करोगे तो ये थोड़ा सा कुछ घूमेगा। अब आपको यहाँ पर सर्विस को एक्सेप्ट करना होगा, गूगल की सर्विस को एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करिए। जैसे ही आप एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी play Store में आईडी बन जाएगी। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार आप अपनी आईडी बना सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको जीमेल ओपन करके दिखाऊंगा, यानी कि आपका जो Play Store में आईडी है ये यस I am इन पे क्लिक करेंगे और मैं आपको Play Store में ऊपर जो कॉर्नर पर आपको दिखाई दे रहा है ये हमारी आईडी इस प्रकार से बनकर आ गई है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, अब हमें जीमेल के अंदर जाके देखना है कि जो हमारी आईडी है वो जीमेल में आ गई है या नहीं आई है। तो मैं चलिए आपको दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, हम यहाँ पर जीमेल में जाएंगे, ये जीमेल का ऑप्शन है, जीमेल पे क्लिक करेंगे तो जीमेल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको गोट इट पे क्लिक करना होगा। जैसे आप गोट इट पे क्लिक करोगे तो आपकी आईडी आपको यहाँ पर दिखाई देगी और जो आपकी जीमेल आईडी है वो बनकर तैयार रेडी हो गई है। अब आपको यहाँ से जीमेल ने एक मैसेज यानी कि मेल भेजा है जिसके अंदर लिखा है हाई, यानी कि कंफर्म जो भी है आपका, यानी कि आपके अकाउंट बना दिया गया है। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपने Play Store ki id बना सकते हो।